हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने प्रिय चैनल पर। दोस्तों, आपको बता दें जो अभी अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है, जहां पर आतंकी घुसपैठ का 4G प्लान, भारतीय सीमा के करीब हाई फ्रीक्वेंसी मोबाइल टावर लगा रहा pakistan, आईएसआई का सबसे बड़ा प्लान का खुलासा। जी हां दोस्तों, साथ ही साथ आपको बताएंगे जहां अमेरिका में लगे Rahul Gandhi वापस जाओ के नारे, बताएंगे किसने विरोध किया अमेरिका में Rahul Gandhi का, और साथ ही साथ आपको बताएंगे जहां चीनी कर्नल का आपको अहंकार बताएंगे, जहां चीन की बराबरी नहीं कर सकता भारत, इसलिए भारतीय सेना से हमें खतरा नहीं है। जी हां दोस्तों, बताएंगे कैसे घमंड हो गया है China को और इस प्रकार के बयानबाजी दे रहा है दोस्तों। और साथ ही साथ आपको बताएंगे जहां पर कैसे भारतीय लोगों ने इसका जवाब दिया, और साथ ही साथ आपको बताएंगे जहां क्या पहलवानों के प्रदर्शन से बीजेपी को होगा चुनावी नुकसान। दोस्तों, सर्वे में मिले हैरत अंगेज जवाब, हैरान करने वाले जवाब। सबसे पहले एक्सक्लूसिव खबर आपको बताने वाले हैं, तो दोस्तों सारी जानकारियां बताएंगे, बने रहेगा वीडियो के अंत तक। और अभी खबरों में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अपने भारत देश, भारतीय सेना और भारत के डिफेंस सिस्टम का दिल से समर्थन करते हैं और मानते हैं कि भारतीय सेना में वो शौर्य, ताकत, बल, क्षमता, पराक्रम है जो किसी अन्य देश की सेनाओं में नहीं। तो इस वीडियो को भी कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद। जी हां दोस्तों, तो बात करते हैं पहली और सबसे बड़ी खबर की, जहां भारतीय सीमा के करीब हाई फ्रीक्वेंसी मोबाइल टावर लगा रहा है pakistan. क्या है आईएसआई का प्लान? आतंकी घुसपैठ का 4G प्लान बता दें, जम्मू कश्मीर में आतंकी घुसपैठ को लेकर सुरक्षा बल अलर्ट है। सुरक्षा बलों ने सीमा पर चौकसी बढ़ा दी है, जिसके बाद घुसपैठ की कोशिश में जुटे आतंकियों पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई ने रणनीति बदल ली है। खुफिया सूत्रों के मुताबिक आईएसआई और आतंकियों ने घुसपैठ के लिए अब राजौरी और पुंछ के इलाकों को चिन्हित किया है। खुफिया सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक इस इलाके में घने जंगल हैं, जहां से घुसपैठ कराने में अन्य इलाकों की तुलना में आसान हो सकता है। सूत्र बताते हैं कि राजौरी और पुंछ जिले में घुसपैठ के बाद आतंकी जंगलों में छिप जाते हैं और इन आतंकियों और ओवर ग्राउंड वर्कर्स के बीच अपनी पहुंच बनाए रखने के लिए पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई pakistan के कब्जे वाले कश्मीर में करीब 20 से 30 जगह ऐसे हाई फ्रीक्वेंसी मोबाइल टावर लगा रहा है, जिसकी कनेक्टिविटी अधिक हो और आतंकियों तक मैसेज पहुंचाया जा सके। दोस्तों, सूत्रों के मुताबिक हाई फ्रीक्वेंसी मोबाइल टावर लगाने के पीछे आईएसआई का मकसद ये है कि घुसपैठ के समय आतंकी बेहतर तरीके से संवाद कर सके, वीडियो कॉलिंग कर सके। खुफिया सूत्रों के मुताबिक 20 से 30 से ज्यादा जगह pakistan हाई फ्रीक्वेंसी टावर लगा चुका है, जिनमें बोकरा गली से लेकर के रावलकोट तक शामिल है। जी हां, लेकिन गनीमत की बात यह है दोस्तों कि भारतीय सेना और भारत का डिफेंस सिस्टम हर बार pakistan के इन मंसूबों को पकड़ लेता है और इस बार भी ऐसा ही हुआ है दोस्तों। ऐसे में थैंक यू इंडियन आर्मी जरूर कह दीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों, अब बात करते हैं सबसे बड़ी खबर की, जहां अमेरिका में लगे Rahul Gandhi वापस जाओ के नारे खालिस्तान समर्थकों ने किया कांग्रेसी नेताओं का विरोध। जी हां दोस्तों, कांग्रेसी नेता Rahul Gandhi अपने अमेरिका दौरे पर भाजपा और आरएसएस पर जमकर हमला बोल रहे हैं। इस बीच न्यूयॉर्क जाने से पहले Rahul Gandhi का विरोध भी हुआ है। दरअसल Rahul Gandhi ने कल भारतीय अमेरिकी डायस्पोरा यानी प्रवासी भारतीयों को संबोधित करना था और उससे पहले ही कुछ खालिस्तानी समर्थकों ने उनका विरोध कर दिया। जी हाँ, Rahul Gandhi के संबोधन से पहले ही न्यूयॉर्क में कुछ खालिस्तान समर्थकों के एक समूह ने Rahul Gandhi के खिलाफ नारे लगाए। इस दौरान कांग्रेसी नेताओं के लिए वापस जाओ के भी नारे लगाए गए। विरोध कर रहे लोगों ने हाथों में खालिस्तानी झंडे भी ले रखे थे। जी हाँ, आप ये ट्वीट देख पा रहे होंगे प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया का। दोस्तों आपको बता दें, Rahul Gandhi ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए भाजपा और आरएसएस पर हमला बोला। कांग्रेस नेता ने कहा कि भारत में आज दो विचारधारा है, एक कांग्रेस की जो महात्मा गांधी के बताए रास्ते पर चलती है और दूसरी तरफ बीजेपी आरएसएस की जो नाथूराम गोडसे के विचारों को अपनाते हैं। भारत में वर्तमान राजनीतिक स्थिति की बात करते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि कार चलाते समय आप हमेशा पीछे नहीं देख सकते, एक्सीडेंट हो जाता है। PM Modi बीजेपी और आरएसएस के साथ यही मुश्किल है, वो हमेशा भूतकाल की बातें करते हैं और हमेशा किसी दूसरे पर आरोप लगाने की सोचते हैं। बीजेपी और आरएसएस के पास भविष्य देखने की क्षमता ही नहीं है, उनसे कुछ भी पूछो वो पीछे की ओर देखते हैं। ओडिशा रेल हादसे पर सवाल पूछो तो कहेंगे कांग्रेस ने 50 साल पहले ऐसा काम किया था, इसलिए यह हादसा हुआ। यानी कि दोस्तों विदेशी धरती पर जाकर के हम यही कहना चाहेंगे बार बार कि विदेशी धरती पर जाकर Rahul Gandhi भारत के आंतरिक मामलों को लेकर comment कर रहे हैं दोस्तों, जो कि एक भारत देश के सच्चे नागरिक के लिए ऐसे व्यवहार नहीं होने चाहिए। बहरहाल दोस्तों, क्या Rahul Gandhi का विदेशों में जाकर के भारत के केंद्र सरकार, भारत की बीजेपी पार्टी और भारत का कोई भी आंतरिक मसला डिस्कस करना क्या किसी भी हद तक सही है दोस्तों? आप इस पर जो भी राय हो comment में लिखकर अवश्य बताइएगा और आप लोग क्या सलाह देना चाहेंगे Rahul Gandhi को comment में जरूर लिखिएगा। जिस प्रकार से उनका खालिस्तानियों ने वहां पर विरोध किया है और Rahul Gandhi वापस जाओ के नारे लगाए हैं, ऐसे में इस पर आपकी क्या राय होने वाली है? साथ ही साथ बात करते हैं अगली बड़ी खबर की, जहां फ्रांस की पुलिस नहीं होती तो तुम्हें आज पीट देता। जी हां, बाजवा को देख आग बबूला हुआ अफगानी, बीच सड़क पर कर दिया जलील। जी हां दोस्तों, pakistan के पूर्व सेना प्रमुख जनरल कमर जावेद बाजवा अपनी पत्नी के साथ छुट्टियां मनाने फ्रांस गए हैं। रविवार को सड़क किनारे बैठे बाजवा को एक अफगान ने घेर लिया और उनकी जमकर बेइज्जती की। घटना के वक्त बाजवा के साथ उनकी पत्नी भी मौजूद थी। इसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर जमकर तेजी से वायरल हो रहा है। वीडियो में देखा जा सकता है कि बाजवा अपनी पत्नी के साथ सीढ़ियों पर बैठे हुए हैं और अफगान नागरिक उन्हें गालियां दे रहा है। शख्स बाजवा को अपनी मातृभाषा में गालियां देता है। नीले रंग की टी शर्ट पहने बाजवा उसकी शिकायत पुलिस से करने की चेतावनी देते हैं, लेकिन वो नहीं रुकता। जी हां दोस्तों, और ऐसी ऐसी गालियां देता है बाजवा को कि दोस्तों आप सोच भी नहीं सकते कि वो किसी देश के रक्षा मंत्री रहे होंगे, पूर्व सेना प्रमुख रहे होंगे। जी हां, और अंत में वो वहां से उठ करके चले जाते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगली खबर की बात करें, जहां नेपाल pakistan के बाद अब बांग्लादेशी नेता भारत की संसद में अखंड भारत का नक्शा लगाने पर हुआ आग बबूला। जी हां, नेपाल pakistan के बाद अब बांग्लादेश के नेताओं ने भारत की संसद में अखंड भारत का भित्ति चित्र लगाने पर कड़ी प्रतिक्रिया जताई है। बांग्लादेश के राजनीतिक दलों ने इस बात पर गुस्सा जताया है कि इस भित्ति चित्र में बांग्लादेश को भी दिखाया गया है। इन दलों ने इस भित्ति चित्र की आलोचना करते हुए प्रदर्शन किया है। इन बांग्लादेशी दलों ने भारत से मांग की है कि भित्ति चित्र को हटाया जाए। इस बीच पड़ोसियों की आलोचना पर भारतीय विदेश मंत्रालय ने साफ कह दिया है कि ये अखंड भारत का नक्शा नहीं बल्कि सम्राट अशोक के साम्राज्य को दिखाता है। भारत ने यह भी कहा है कि वो सभी पड़ोसी देशों की संप्रभुता का सम्मान करता है। भारत के इस बयान के बाद भी बांग्लादेश और नेपाल में विरोध प्रदर्शन किया गया है। बांग्लादेश में सत्तारूढ़ अवामी लीग ने इस मुद्दे पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। पार्टी के नेताओं ने कहा है कि वे ये पता लगाने का प्रयास कर रहे हैं कि इस नक्शे के जरिए क्या बताए जाने की कोशिश की जा रही है। अवामी लीग के नेताओं ने इस मुद्दे पर कोई टिप्पणी करने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा कि उन्हें अखंड भारत के नक्शे के बारे में कोई जानकारी नहीं है। साथ ही साथ दोस्तों अगली खबर आपको बता दें, जहां पर चीन की बराबरी नहीं कर सकता भारत, इसीलिए भारतीय सेना से हमें खतरा नहीं। जी हां दोस्तों, China के इस कर्नल का बयान तो सुन लीजिए, दलील तो सुन लीजिए, जिस प्रकार के दलीलें दे रहा है अहंकार में चूर होकर। जी हां, भारत और China के बीच पिछले कुछ समय से काफी तनाव है। वास्तविक नियंत्रण रेखा पर दोनों देशों की सेनाएं आमने सामने है। सिंगापुर में पिछले दिनों शांगरी लॉ डायलॉग का आयोजन हुआ है। इसी कार्यक्रम के इतर चीन के एक सीनियर कर्नल ने ऐसा बयान दे दिया है जो उसके अति आत्मविश्वास को बताने के लिए काफी है। इस चीनी कर्नल की माने तो भारतीय सेना चीन के लिए कोई खतरा ही नहीं है। यहाँ तक ठीक था, लेकिन उनका कहना है कि भारत का कभी भी चीनी रक्षा उद्योग और हथियार प्रणाली तक नहीं पहुंच पाएगा। वहीं चीनी विशेषज्ञों की माने तो सीमा पर संघर्ष के बावजूद भारत चीन का मुकाबला करने के लिए अमेरिका की रणनीति में साथी होने की संभावना नहीं है। दोस्तों, चीनी सैन्य प्रतिनिधियों का कहना है कि भारत China के लिए सुरक्षा खतरा पैदा नहीं करेगा, क्योंकि वो रक्षा निर्माण और अपनी सेना के आधुनिकीकरण में पीएलए को चुनौती देने में अभी भी अक्षम है, बोले तो सक्षम नहीं है। जी हां, रविवार को खत्म हुए शांगरी लॉ डायलॉग के मौके पर पीपुल्स लिबरेशन आर्मी के प्रतिनिधियों ने कहा है कि भारत अभी भी चीन की सेना की बराबरी करने से कोसों दूर है। जी हां दोस्तों, इसको China का अहंकार नहीं समझे तो और क्या ही समझे, जो बार बार भारत के साथ झड़प में मुंह की खा करके लौट जाता था, लेकिन अब बात पुरानी हो गई है तो चीजें भूल गया है दोस्तों। और इस प्रकार के बयान दे रहा है China कि भारतीय सेना में वो ताकत ही नहीं, वो बल ही नहीं कि वो China के साथ लड़ सके। लेकिन रियलिटी क्या है, हर भारतीय को पता है, पूरा विश्व जानता है कि आज भारत की सेना किस स्थान तक पहुंच चुकी है और China का मुकाबला करने के लिए पूर्ण रूप से सक्षम है। और सिर्फ China का ही नहीं बल्कि एक साथ वो लगातार दो पड़ोसियों के साथ कंकरेंटली मुकाबला कर सकता है। बहरहाल दोस्तों, अगर आपको भी अपने भारतीय सेना पर विश्वास है तो China के इस बयान का जवाब जरूर दीजिएगा comment में। देखते हैं क्या जवाब मिलता है China को। आपके एक एक comment को हम पढ़ेंगे दोस्तों। चलते अगली खबर की तरफ, जहां भारतीय मूल की हेली ने भारत को कहा सबसे बड़े प्रदूषकों में से एक, लोगों का फूटा गुस्सा। जी हां, पूरा विश्व 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मना रहा है। इसी बीच अमेरिका में राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार रही भारतीय मूल की निक्की हेली ने भारत को लेकर ऐसी पोस्ट लिख दी जिसको देखते ही भारतीयों का पारा सातवें आसमान पर चढ़ गया। भारतीय मूल की निक्की हेली ने विश्व पर्यावरण दिवस पर भारत को दुनिया के सबसे बड़े प्रदूषकों में से एक बताया। निक्की की ये पोस्ट देखते ही देखते वायरल हो गई और इंटरनेट पर बहस छिड़ गई और भारतीयों ने निक्की हेली की जमकर क्लास लगा दी। जी हाँ, दरअसल विश्व पर्यावरण दिवस पर भारत के लिए जो निक्की हेली ने टिप्पणी की उनको पढ़कर भारतीयों ने आरोप लगाया कि निक्की हेली पर्यावरण दिवस पर भारत को दुनिया के सबसे बड़े प्रदूषकों में से एक बताकर अपमान कर रही हैं। निक्की की इस पोस्ट के बाद सोशल मीडिया पर एक नया विवाद शुरू हो गया है। भारतीय अमेरिकी निक्की हेली ने सोशल मीडिया पर पोस्ट लिखी जिसमें लिखा कि अगर हम पर्यावरण को बचाने के लिए गंभीर होना चाहते हैं तो हमें भारत और चीन से सामना करने की जरूरत है। ये दुनिया के सबसे कुछ बड़े प्रदूषक हैं। ट्विटर पर हेली का यह बयान आया कि भारतीयों ने सोशल मीडिया पर उन पर हमला करना शुरू कर दिया। शैलेंद्र मलिक नाम के यूजर ने अमेरिकी चुनाव में राष्ट्रपति उम्मीदवार रही निक्की हेली की आलोचना करते हुए कटाक्ष किया, कहा कि मुझे अब विश्वास हो चुका है कि कई अमेरिकी कंपनियों के सीईओ के पद के लिए भारतीय अच्छे हैं, लेकिन राजनेताओं के रूप में वे सबसे बेकार हैं। हमेशा तथ्यों को देखे बिना भारत के बारे में बकवास करने के लिए उन्हें मजबूर करते हैं। ऐसे में दोस्तों निक्की हेली को आप क्या जवाब देना चाहेंगे? आपकी जो भी राय हो comment में लिखकर अवश्य बताइएगा। चलते हैं अगली खबर की तरफ, लेकिन उससे पहले दोस्तों आज जितना ज्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर, ताकि हर कोई अपनी राय रख सके और दोस्तों इस खबर को जान सके। साथ ही साथ बता दें भारत से बारह भैंसें मिली, क्या यही उपलब्धि है? जी हाँ, प्रचंड की विदेश यात्रा पर नेपाल में मचा घमासान, भड़के केपी शर्मा ओली। जी हाँ, नेपाल के प्रधानमंत्री बीते दिनों भारत की चार दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर आए थे, जिसने नेपाल की सियासत में भूचाल मचा दिया है। नेपाल की मुख्य विपक्षी पार्टी सीपीएन यूएमएल के अध्यक्ष और पूर्व प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने कहा है कि नेपाली पीएम पुष्प कमल दहल प्रचंड की भारत यात्रा में प्रोटोकॉल शामिल नहीं थे। नेपाल का विपक्ष प्रचंड की भारत यात्रा की जमकर आलोचना कर रहा है और इसे एक असफल दौरा करार दे रहा है। इससे पहले ओली की ही पार्टी के प्रदीप ग्यावली ने कहा था कि प्रचंड की यात्रा से नेपाल को कोई फायदा नहीं हुआ। ग्यावली ओली सरकार में नेपाल के विदेश मंत्री भी रह चुके हैं। ओली ने सोमवार को नेपाल के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव यानी संसद में बोलते हुए कहा कि प्रधानमंत्री की हालिया भारत यात्रा के दौरान कई प्रोटोकॉलों की चूक हुई है। उन्होंने काला पानी विवाद और बांग्लादेश के लिए व्यापार मार्ग को लेकर प्रचंड के प्रस्ताव पर भी आपत्ति जताई है। ओली ने कहा कि प्रचंड की यात्रा की कोई ऐतिहासिक उपलब्धियां नहीं है। उन्होंने नेपाली पीएम की भारत यात्रा को असंगठित और असफल बताया है। दोस्तों आपको बता दें कि ओली की जो पार्टी है जो अब विपक्ष में है, वो पार्टी खास करके China सपोर्टिव पार्टी है, जो China को दिल से सपोर्ट करती है। और अब ऐसे में भारत उनकी यात्रा यानी नेपाली पीएम की भारत यात्रा को लेकर उनका बोलना तो वाकई में बनता ही है दोस्तों। आखिर China से जो प्रेशर बन रहा होगा, ऐसे में आपकी जो भी राय हो comment में जरूर बताइए। लिखकर चलते हैं अगली खबर की तरफ, जहां नामीबिया के उप प्रधानमंत्री से मिले जयशंकर जी, द्विपक्षीय संबंधों को आगे बढ़ाने पर हुई चर्चा। जी हां, विदेश मंत्री जयशंकर जी ने सोमवार को देश नामीबिया के उप प्रधानमंत्री नेतुम्बो नदी नतेहवाह से मुलाकात की। दोनों पक्षों ने ग्रीन हाइड्रोजन ट्रांसपोर्ट और connectivity, digital pharmaceutical, food security, science and technology के क्षेत्र में द्विपक्षीय संबंधों को आगे बढ़ाने पर चर्चा की।
जयशंकर जी ने नंदी नदेत वाह के साथ भारत और नामीबिया के बीच पहले सहयोग का साझा आयोग की सह अध्यक्षता की, जिस दौरान उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि साझा सहयोग से लंबे समय से चली आ रही राजनीतिक सद्भावना और बढ़ती विकास साझेदारी का निर्माण होना है, होना चाहिए। जयशंकर जी ने ट्वीट किया कि एनर्जी, ग्रीन हाउस, ट्रांसपोर्ट और connectivity, digital pharmaceutical, food security, science और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में संबंधों को आगे बढ़ाने पर चर्चा हमारी हुई है। ऐसे में दोस्तों बात करें अगली बड़ी खबर की, जहां चीन की नई साजिश का बहुत बड़ा खुलासा अक्साई चीन को कर रहा डेवलप सेना भेजने की है बड़ी तैयारी। जी हां दोस्तों, चीन ने अक्साई चीन तक सड़कें, आउटपोस्ट और कैंप का निर्माण कर लिया है। इसके जरिए वो किसी आपात स्थिति में वहां की सेना की तैनाती सुनिश्चित करना चाहता है। एक British think tank Chatham House ने पिछले छह महीने के सैटेलाइट डेटा के आधार पर यह दावा किया है कि अक्साई चीन तक इंफ्रास्ट्रक्चर के विस्तार से अब China अपनी सेना तुरंत यहां भेज सकेगा। ब्रिटिश थिंक टैंक ने दावा किया है कि अक्टूबर 2022 के बाद से चीन यहां निर्माण कार्य में लगा हुआ था। सैटेलाइट इमेज से पता चला कि China ने अक्साई चीन क्षेत्र में अब निर्माण का काम पूरा कर लिया है। मई 2020 में सीमा पर खूनी झड़प के बाद से China भारत से लगने वाले सीमाई क्षेत्रों में तेजी से कनेक्टिविटी को बढ़ावा दे रहा है। चीन गलवान घाटी तक पहुंच बनाने की जद्दोजहद में है। वो अपने क्षेत्र में ही सही लेकिन बड़े पैमाने पर यहाँ निर्माण का काम कर रहा है, जो भारत के लिए बड़े ही चिंता का विषय है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि चिंता की कोई जरूरत नहीं, LOC पर चीन बढ़ा रहा इंफ्रास्ट्रक्चर तो भारत भी कर रहा है ये बड़ा काम। जी हां दोस्तों, कोई और नहीं बल्कि सीमा सड़क संगठन के प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी ने दिया है बड़ा बयान। जी हां, भारत किसी भी आक्रमण को विफल करने के लिए जम्मू कश्मीर और लद्दाख में पूर्वी और पश्चिमी दोनों सीमाओं पर अपने बुनियादी ढांचे का मिलान कर रही है। सीमा सड़क संगठन के प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी ने कहा कि देश की क्षेत्रीय अखंडता की सुरक्षा और सुरक्षा के लिए सीमा के बुनियादी ढांचे को मजबूत करने की परियोजनाएं सरकार की पहली प्राथमिकता है। जी हां, राजीव चौधरी ने कहा कि दुनिया के सबसे ऊंचाई हवाई क्षेत्र पर काम शुरू होने वाला है। लेफ्टिनेंट जनरल 1 जुलाई से शुरू होकर 31 अगस्त को समाप्त होने वाली अमरनाथ यात्रा के मार्गों की समीक्षा पर थे। पहलगाम को सोनमर्ग से जोड़ने वाली रणनीतिक सड़क परियोजना के तहत बीआरओ पहली बार यात्रा के सड़क और ट्रैक रखरखाव का कार्य कर रहा है। जी हाँ, ऐसे में दोस्तों China अगर डाल डाल चल रहा है दोस्तों तो पात पात अपना भारत भी है और उसको मुंहतोड़ जवाब देने के लिए हमेशा अपना भारत तैयार है, क्योंकि भारत भी अच्छे से जानता है कि China China है, pakistan नहीं। और China को जवाब देने के लिए टेक्नोलॉजीज का यूज करना पड़ेगा और China को उसी के अंदाज में जवाब देने के लिए अपने आप को और मजबूत करना पड़ेगा। साथ ही साथ दोस्तों अगली खबर की बात करते हैं, जहां भारत बांग्लादेश की करीबी से टेंशन में आएगा China. Army chief Manoj Pande दो दिन के दौरे पर पहुंच गए ढाका। जी हां, पड़ोसी देश बांग्लादेश के साथ भारत के संबंध हाल के समय में और सुदृढ़ हुए हैं। चीन जो कि बांग्लादेश को धन का लालच देकर अपने पक्ष में करने की कोशिश करता है, अब वो टेंशन में आ जाएगा, क्योंकि भारत के आर्मी चीफ मनोज पांडे जी दो दिन की यात्रा पर बांग्लादेश जा रहे हैं। यहाँ दोनों देशों के बीच रक्षा संबंधों की मजबूती पर बातचीत होगी, जो China को नागवार होगी। सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे जी बांग्लादेश की यात्रा के दौरान द्विपक्षीय रक्षा तथा सुरक्षा संबंधों का विस्तार करने पर चर्चा कर रहे होंगे। साथ ही इसके लिए नए तरीके तलाशने के अवसरों को लेकर भी बांग्लादेश के शीर्ष सैन्य अधिकारियों के साथ चर्चाएं होंगी। साथ ही साथ एक और खबर बता दें, जहां रशिया से बड़ी खबर, रशिया का बड़ा दावा, घुसपैठ कर रहे थे यूक्रेनी सैनिक ढाई सौ को मार गिराया। जी हां, रशिया ने दावा किया है कि उसने यूक्रेन के तरफ से होने वाले एक बड़े हमले को टाल दिया है और दोनेत्स्क में सैकड़ों यूक्रेनी सैनिकों को मार दिया है। रूस का दावा है कि यूक्रेनी सैनिक उसकी सीमा तक पहुंच गए थे, जिसके बाद इस टुकड़ी को तोप से निशाना बनाया गया। बता दें कि रशिया और यूक्रेन के बीच युद्ध को 18 महीने होने को है, अब तक इसका कोई समाधान नहीं निकल पाया। उधर रूसी क्षेत्र में यूक्रेन ड्रोन की घुसपैठ से व्लादिमीर putin की चिंताएं बढ़ी हुई हैं। साथ ही साथ एक और खबर बता दें, जहां ताइवान में अमेरिकी युद्धपोत के पास से गुजरा चीनी जहाज, अमेरिका ने दे डाली चेतावनी, तो ड्रैगन ने साधी चुप्पी। जी हां, चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। चीन लगातार अमेरिका को उकसाने की कोशिश कर रहा है। इस बीच अमेरिका ने दावा किया है कि चीनी युद्धपोत ताइवान जल डमरू मध्य में अमेरिकी पोत के पास से असुरक्षित तरीके से गुजरा है। अमेरिकी सैन्य अधिकारियों ने कहा है कि एक चीनी युद्धपोत ताइवान जल डमरू मध्य में एक अमेरिकी विध्वंसक पोत के डेढ़ सौ गज बोले तो एक सौ सैंतीस मीटर के भीतर से असुरक्षित तरीके से गुजरा है। हालांकि चीन ने इस मामले में कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। यूएस इंडो पैसिफिक कमांड ने एक बयान में कहा कि अमेरिकी और कनाडाई नौसेना शनिवार को जलडमरू मध्य में एक संयुक्त अभ्यास कर रही थी, तभी चीनी जहाज अमेरिकी गाइडेड मिसाइल विध्वंसक चुंग हुन के सामने से कट गया। इसके बाद उन्हें उसे टक्कर से बचाने के लिए धीमा करना पड़ गया, वरना बहुत बड़ा हादसा हो सकता था और यह भी हो सकता था कि यह हादसा युद्ध का रूप ले सकता था। बात करें दोस्तों अगली खबर की, जहां कहीं खत्म ना हो जाए pakistan के दोस्तों का धैर्य। एक्सपर्ट ने कहा अब हमारे हाथ में नहीं है आईएमएफ की डील। जी हां, pakistan की शहबाज सरकार कई महीनों से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ की ओर से बेल आउट पैकेज का इंतजार कर रही है। आईएमएफ की शर्तें मानकर उसने कई कड़े फैसले भी लिए हैं, जिन्होंने अवाम की मुसीबतें बढ़ा दी हैं। अविश्वास प्रस्ताव के दम पर सत्ता हासिल करने वाले शहबाज शरीफ के आगे अब कई तरह की चुनौतियां हैं। देश में ऐसा माहौल बन चुका है कि आईएमएफ डील हासिल करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले पुराने तरीके भी काम नहीं आ रहे हैं। फाइनेंशियल मार्केट से जुड़े फराज अहमद ने पाकिस्तानी अखबार द एक्सप्रेस ट्रिब्यून के लिए लिखे अपने एक आर्टिकल में मौजूदा सरकार की चुनौतियों के बारे में विस्तार से समझाया। फराज ने लिखा कि इस राजनीतिक संकट ने आम आईएमएफ साइकिल को तोड़ दिया है, जिसमें एक नई सरकार आमतौर पर अर्थव्यवस्था को स्थिर करने के लिए ऋण कार्यक्रम के तहत पहले कुछ वर्षों में कड़े फैसले लेती है। उन्होंने बताया कि वर्षों के भ्रष्टाचार, कुप्रबंधन और कर्ज देने वालों के बीच बढ़ते अविश्वास के चलते pakistan उस बिंदु पर पहुंच चुका है जहां आईएमएफ डील हासिल करना भी अब हमारे अपने हाथ में नहीं है और हमारे दोस्त भी हमारे हाथ से निकल चुके हैं जो हमारी मदद कर पाएंगे। बहरहाल pakistan का डूबना दोस्तों अब निश्चित तौर पर तय है, क्योंकि जब pakistan को लेकर पाकिस्तानी ही नेगेटिव बोलने लगेंगे दोस्तों, पाकिस्तानी ही बुराई करने लगे तो समझ जाइए कि वो देश बिल्कुल नहीं बचने वाला, जिसने भारत को गिराने की कोशिश की, जिसने भारत को नेस्तनाबूद करने की कोशिश की, आज वो खुद एक इतिहास बनकर रहने वाला है। दोस्तों, इस पर आप क्या comment करना चाहेंगे और दूसरे देशों को pakistan को ऐसा उदाहरण लेकर क्या जवाब देना चाहेंगे, comment में लिखकर जरूर बताइएगा। साथ ही साथ अगली खबर की बात करें, जहां क्या पहलवानों के प्रदर्शन से बीजेपी को होगा चुनावी नुकसान, सर्वे में मिले हैरत अंगेज जवाब। जी हां, बीजेपी सांसद और भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ महिला पहलवानों ने मोर्चा खोल रखा है। ब्रजभूषण पर पहलवानों ने यौन उत्पीड़न और छेड़छाड़ के आरोप लगाए हैं, लेकिन क्या पहलवानों के आरोपों से बीजेपी को चुनावी नुकसान होगा? इसी को लेकर सी वोटर ने आईएएनएस के लिए सर्वे किया है। सर्वे के मुताबिक ज्यादातर भारतीयों को लगता है कि विरोध प्रदर्शनों का बीजेपी पर नकारात्मक चुनाव प्रभाव पड़ेगा। सी वोटर सर्वे में एक सवाल था जिसमें पूछा गया कि क्या पहलवानों और ब्रजभूषण शरण सिंह के विवाद से बीजेपी को चुनावी नुकसान होगा। इस पर करीब सैंतालीस प्रतिशत लोगों ने कहा कि इससे बहुत ज्यादा नुकसान होगा, जबकि सत्रह दशमलव छह प्रतिशत लोगों को यह लगता है कि ये कुछ हद तक प्रभावित करेगा। इसके उलट तेईस प्रतिशत से कम का मानना है कि पहलवानों के विरोध का कोई चुनावी असर नहीं पड़ेगा। करीब चौवन फीसदी एनडीए समर्थक मानते हैं कि बीजेपी को चुनावी नुकसान होगा। जी हां दोस्तों, बता दें कि पहलवानों की ओर से विपक्षी दलों का खुला समर्थन लेने से एनडीए समर्थक खुश नहीं है। करीब इक्यावन फीसदी का मानना है कि पहलवानों के लिए विपक्षी दलों का समर्थन लेना गलत है। विपक्षी पार्टियों के करीब चौवन फीसदी समर्थक इसे सही मानते हैं। मतदाता इस मुद्दे पर साफ तौर पर बंटे नजर आते हैं। दोस्तों, अगर आपसे हम ये सवाल पूछे कि क्या पहलवानों के प्रदर्शन से भारतीय जनता पार्टी को 2024 के loksabha चुनाव में नुकसान होगा, तो दोस्तों क्या आप जवाब देना चाहेंगे? comment में लिखकर अवश्य बताइएगा। आपके एक एक comment को हम पढ़ेंगे। साथ ही साथ अंतिम खबर की बात करें, जहां क्या बाबा बागेश्वर यानी धीरेन्द्र शास्त्री जी करेंगे पॉलिटिक्स में एंट्री, बीजेपी कांग्रेस में क्या पसंद है उनको? धीरेन्द्र शास्त्री ने खुद दी इसकी जानकारी। जी हां, बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र शास्त्री अपने बयानों को लेकर काफी चर्चा में रहते हैं। आए दिन भारत को हिंदू राष्ट्र की मांग करने वाले धीरेन्द्र शास्त्री की अच्छी खासी फैन फॉलोइंग भी है। उनके बयानों को लेकर कई बार विवाद भी छिड़ जाता है। बीते कुछ महीनों में धीरेन्द्र शास्त्री की प्रसिद्धि को चार चांद लग गया है। ऐसे में लोगों के मन में एक सवाल उठने लगा है कि धीरेन्द्र शास्त्री आए दिन इस तरह के बयान क्यों देते रहते हैं, क्या उनका राजनीति में आने का कोई प्लान है? लोगों के मन में यह सवाल भी आ रहा है कि अगर धीरेन्द्र शास्त्री राजनीति में आते हैं तो वो कौन सी पार्टी ज्वाइन करेंगे। दोस्तों, सोमवार को एक टीवी चैनल को दिए इंटरव्यू में उन्होंने सब कुछ साफ कर दिया। धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा कि वो राजनीति में बिल्कुल नहीं आना चाहते हैं। इस धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा कि वो राजनीति में कभी नहीं आना चाहते हैं, यहाँ तक कि स्वप्न में भी राजनीति में नहीं आना चाहते हैं। जब उनसे यह पूछा गया कि बीजेपी और कांग्रेस दोनों पार्टियों में से किसकी विचारधारा आपको अच्छी लगती है, तो उन्होंने कहा कि मानवता की विचारधारा मुझे अच्छी लगती है। बहरहाल दोस्तों, ये थी अब तक की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। अगर थोड़ी भी अच्छी लगी तो इस वीडियो का भी अपने भाई बंधुओं में व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर के जरिए पूरे भारत में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अभी कर दीजिए इस वीडियो को लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद जय भारत। और यहाँ तक बने रहने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।